Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA. So guys, ये एक नई सीरीज शुरू कर रहे हैं जिसके अंदर हम एग्रीकल्चर के स्टैटिक MCQs डिस्कस करेंगे। करंट MCQs तो हम ऑलरेडी डिस्कस कर रहे हैं, उसकी प्लेलिस्ट आप लोग देख भी रहे हो, ठीक है। वो current affairs के MCQs हैं जिसके अंदर भी स्टैटिक MCQs आ जाते हैं, लेकिन वो स्टैटिक MCQs मेनली, अ, आपके, अ, करंट डिराइव्ड होते हैं। नाउ यहाँ पर जो मेन फोकस रहेगा स्टैटिक पे रहेगा, कुछ थोड़ा बहुत करंट रेलिवेंस भी आ सकता है, but mainly focus static MCQs के ऊपर रहेगा। और स्टार्टिंग के जो लेक्चर्स हैं, जैसे Lecture 1 2 3 4 5 आने वाले जो 5-10 लेक्चर हैं, इसके अंदर I will be discussing one very important magazine. ये मैगजीन आपको फ्री ऑफ कॉस्ट आप डाउनलोड कर सकते हो। बेसिकली ये जो आपका department of agriculture and farmer welfare है, ठीक है, उसकी अगर आप वेबसाइट के ऊपर जाओगे उसमें, अ, जो भी पब्लिकेशंस वगैरह हैं, उन, ये एक मैगजीन निकालते हैं बेसिकली, जो इंटेंसिव एग्रीकल्चर एक मैगजीन होती है। और ये जो इंटेंसिव एग्रीकल्चर मैगजीन होती है ये तीन-तीन महीने की निकलती है, ठीक है, हर महीने की नहीं होती, 3 मंथ्स की होती है। जैसे अभी जो लेटेस्ट मैगजीन है वो जुलाई से सितंबर 2022 की है, उसके बाद अक्टूबर नवंबर दिसंबर की निकलेगी, तो तीन-तीन महीने की निकलती है। तो बेसिकली जो पहले के लेक्चर्स हैं इसके अंदर हम, अ, जो MCQs डिस्कस करेंगे वो इसी पर्टिकुलर मैगजीन से डिराइव्ड MCQs हैं। पूरी की पूरी, अ, मैगजीन आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, पढ़नी, पढ़ना चाहो तो आपको मैंने सोर्स बता दिया, आप डाउनलोड करके पढ़ सकते हो, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई भी डाउनलोड कर सकता है, बट जरूरत नहीं है क्योंकि उसमें से जो भी रेलिवेंट पॉइंट्स हैं वो मैंने एमसीक्यू के थ्रू, अ, इन लेक्चर्स के अंदर कवर कर दिए हैं। तो पहला जो लेक्चर है this will be from, uh, July to September edition, ठीक है, 5 7 5 7 10 क्वेश्चन ये इस तरीके से करेंगे। एक सिंगल लेक्चर में पूरी मैगजीन कवर नहीं होगी, ठीक है, अ, मल्टीपल लेक्चर्स लगेंगे। जैसे अभी ये Lecture 1 2 3 4 यानी कि 4-5 लेक्चर्स जो है वो डेफिनेटली जुलाई सितंबर एडिशन के होंगे। उसके बाद हम पिछले वाली जो मैगजीन्स हैं उनको भी कवर कर लेंगे, उसमें भी जो रेलिवेंट हमारे लिए क्वेश्चंस होंगे। तो अच्छा खासा आपका एमसीक्यू डाटा बैंक जो है वो बिल्डअप हो जाएगा। और ये तो MCQs हैं ही, इनके साथ साथ आप 2000 प्लस नॉन वीडियो MCQ कोर्स भी ले सकते हो। यूट्यूब पे आपको बहुत सारे MCQs मिल रहे हैं, प्लस एक ये नॉन वीडियो MCQ कोर्स है काफी लो प्राइसेस के अंदर, 300 रुपए में आपको कोर्स मिल जाता है कोड यूज करने के बाद। MCQs क्विज की फॉर्म में है, आप पहले प्रैक्टिस कर सकते हो, देख सकते हो कितना आता है, उसके बाद डिटेल्ड सोल्यूशन इसके आपके पास अवेलेबल रहते हैं। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप वहां से जाकर के देख सकते हैं, इसका एक फ्री टेस्ट भी अवेलेबल है। तो फटाफट से आ जाते हैं पहले क्वेश्चन के ऊपर। Which among the following is in the largest percentage in the वर्मी कंपोस्ट, ये वर्मी कंपोस्ट है दोस्तों। तो इनमें से कौन सा कंपाउंड या कौन सा न्यूट्रिएंट सबसे ज्यादा आपको मिलता है परसेंटेज टर्म्स में वर्मी कंपोस्ट की अगर हम बात करते हैं? वर्मी कंपोस्ट आप जानते हो बेसिकली जिसके अंदर हम अर्थवॉर्म्स का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। So organic carbon, nitrogen, phosphorus, potassium, calcium. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और इसी टाइप के क्वेश्चंस आपसे पेपर के अंदर पूछे जाते हैं। तो लार्जेस्ट परसेंटेज किसका होता है वर्मी कंपोस्ट के अंदर? इसका आंसर जो रहेगा that will be option A, organic carbon. मैं आपसे रिक्वेस्ट यही करूंगा कि क्वेश्चन को देखो, आंसर खुद से पहले करने की कोशिश करो, वीडियो को पॉज करके उसके बाद आगे देखो। तो ऑर्गेनिक कार्बन का सबसे ज्यादा परसेंटेज होता है। तो न्यूट्रिएंट एलिमेंट्स की अगर हम बात करें वर्मी कंपोस्ट में, तो 9.8 से लेकर के 13.4% तक आपका ऑर्गेनिक कार्बन रहता है। नाइट्रोजन 0.51 से 1.61, फास्फोरस 0.919 से 1.02, पोटेशियम 0.15 से 0.73, कैल्शियम 1.18 से 7.61। उसके बाद मैग्नीशियम जो है वो 0.093 से 0.568, सोडियम 0.058 से 0.158, जिंक 0.0042 से 0.110, कॉपर 0.0026 से 0.0048, आयरन 0.2050 से 1.3313 एंड मैंगनीज आपका 0.0105 से 0.2038। ठीक है, ये आपका सारे के सारा नंबर्स आपको याद करने की जरूरत नहीं है। थोड़ा सा ऑर्डर आप याद रख सकें, वो भी सबका नहीं, सिर्फ आपके जो मैग्नीशियम तक है, यानी कि जो आपके ये छह हैं, इसका आप ऑर्डर याद रख लेना कि सबसे पहले ऑर्गेनिक कार्बन, नाइट्रोजन, फिर फास्फोरस, पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम। ये वाला एक ऑर्डर थोड़ा सा याद रख लेना। परसेंटेजेस बहुत ज्यादा नहीं भी याद रहे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन परसेंटेजेस ये एनपीके की याद रख लेना, ठीक है। एनपीके की जो परसेंटेजेस हैं ये याद रख लेना, ऑर्गेनिक कार्बन की भी परसेंटेज थोड़ी सी दिमाग में रख लेना। और उसके बाद ये ऑर्डर जो है, इसी ऑर्डर में organic carbon, nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, magnesium, कुछ मुश्किल नहीं है क्योंकि हम जैसे अब एनपीके लिखते हैं नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम के लिए, तो ये उसी ऑर्डर में एनपीके है, ऊपर ऑर्गेनिक कार्बन है, नीचे कैल्शियम, मैग्नीशियम, तो इजीली याद हो जाता है। चलिए सेकंड क्वेश्चन के ऊपर आएंगे। Earthworm belongs to the phylum. Earthworms किस फाइलम को बिलोंग करते हैं? Option A Porifera, B Annelida, C Arthropoda, D Mollusca and E none of the above. Very important question. और ये सारे के सारे क्वेश्चंस मैं आपको बता दूं, अगर आप नाबार्ड के लिए प्रिपेयर कर रहे हो उसमें भी आपको इंपॉर्टेंट रहेंगे, AFO के लिए प्रिपेयर कर रहे हो उसमें भी इंपॉर्टेंट रहेंगे, एग्रीकल्चर डेवलपमेंट ऑफिसर के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, डेवलपमेंट असिस्टेंट के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, हर में इंपॉर्टेंट रहेंगे। सो अर्थवॉर्म किस फाइलम को बिलोंग करता है दोस्तों? अर्थवॉर्म बिलोंग करता है एनेलिडा को। अर्थवॉर्म किस फाइलम को बिलोंग करता है? एनेलिडा फाइलम को बिलोंग करता है, याद रखिएगा।
अर्थवॉर्म्स के बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन जो आपको याद रखनी है अब, एडिशनल इंफॉर्मेशन। एक तो ये इनवर्टिब्रेट्स हैं, ठीक है, सबसे पहली बात आपको ये याद रखनी है। फाइलम आपका आ चुका है जो हमने क्वेश्चन की फॉर्म में देखा था, एनेलिडा। क्लास भी याद रखिएगा, क्लास जो है इनका दैट इज ओलिगोकेटा, ठीक है, ये भी याद रखिएगा, वो पूछ सकता है। और अराउंड 1300 स्पीशीज आपको अर्थवॉर्म की मिलती हैं और ज्यादातर जो स्पीशीज हैं वो ल्यूम्बिसिडे फैमिली को बिलोंग करती हैं, ये फैमिली भी आप याद रखिएगा, ठीक है, ये फैमिली भी आप याद रखिएगा। और इसके अंदर ये वेरियस जेनर्स आ जाते हैं जिसमें मेनली आपके अर्थवॉर्म्स बिलोंग करते हैं, तो ये सारे के सारे जेनर्स जो हैं वो अर्थवॉर्म के ही हैं। तो अर्थवॉर्म इन्वर्टिब्रेट्स हैं, एनेलिडा फैमिली है, क्लास ओलिगोकेटा है और ल्यूम्ब्रिसिडे फैमिली को ज्यादातर जो स्पीशीज हैं वो बिलोंग करती हैं। चलिए थर्ड क्वेश्चन के ऊपर आ जाएंगे। Which among the following is a non burrowing earthworm. Earthworm दो टाइप के होते हैं, एक होते हैं बरोइंग और एक होते हैं नॉन बरोइंग। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट स्पीशीज हैं अर्थवॉर्म की, आपको बताना है इनमें से नॉन बरोइंग अर्थवॉर्म कौन सा है। E foetida, E andrei, Perionyx excavatus, P sansibaricus, ठीक है, या ऑल ऑफ द अबव। देखो जब ये इस तरह के कॉम्प्लेक्स नाम याद करने होते हैं ना, तो हमेशा याद रखना कि बहुत ज्यादा टेंशन नहीं लेनी है, उल्टा सीधा जैसा भी नाम याद कर सकते हो, अर्थवॉर्म बुरा नहीं मानेगा, उसका अगर नाम बिगाड़ दोगे तो वो बुरा नहीं मानेगा, उसको कुछ फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। अब ये फेटिडा है, अगर आप इसको फटीचर भी बोलोगे तब भी इसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये बुरा नहीं मानेगा। सो, यहाँ पर आपके नॉन बरोइंग अर्थवॉर्म में कौन सा आ जाएगा, ये सारे के सारे जो ऑप्शंस हैं ये these are non burrowing earthworms. तो थोड़ा सा बरोइंग और नॉन बरोइंग अर्थवॉर्म्स के बारे में देख लेते हैं। तो हैबिट के ऊपर बेसिकली जो फीडिंग हैबिट होती है उसके ऊपर हम डिफाइन करते हैं बरोइंग या नॉन बरोइंग अर्थवॉर्म को। बरोइंग टाइप जो होते हैं ये थोड़े डीप होते हैं, ठीक है, थोड़ा deep, they live deep in the soil, around 20 से 30 सेंटीमीटर ये लंबे होते हैं और इनकी जो लाइफ होती है ये 15 साल की होती है। और ये जो बरोइंग करते हैं ना, एक तरह से खुदाई जो करते हैं वो वर्टिकली करते हैं, नीचे की तरफ ऐसे बरोइंग करके जाते हैं, ठीक है। इसके अंदर एग्जाम्पल जो आपका ल्यूम्ब्रिकस टेरेस्ट्रिस आ जाता है वो होता है। हमारे लिए जो एग्रीकल्चर के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट अर्थवॉर्म होते हैं वो नॉन बरोइंग वाले होते हैं, क्योंकि ये अपर सरफेस में रहते हैं जहां पर हमको सॉइल को क्रिएट करने का और मेंटेन करने का सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। 10 से 15 सेंटीमीटर लंबे होते हैं और अराउंड 28 महीने की इनकी लाइफ होती है। ऑर्गेनिक मैटर के ऊपर भी सर्वाइव कर सकते हैं और जो डेड एंड डिकेइंग मैटर होता है उसके ऊपर भी दे कैन फीड। इसके अंदर वेरियस एग्जांपल्स आ जाते हैं जो आपको ऑप्शंस में भी मैंने दिए थे, Eisenia foetida, E andrei, Perionyx excavatus, P sansibaricus, Eudrilus eugeniae, ठीक है। तो ये नाम याद रख लीजिएगा।
इनमें से दो बहुत इंपॉर्टेंट है जिनके नाम याद रखिएगा, ई फेटिडा एंड, अ, ई यूजिन, क्योंकि इनका पोटेंशियल काफी अच्छा है वर्मी कंपोस्टिंग के लिए, क्योंकि different different type of agriculture waste के ऊपर ये सर्वाइव कर सकते हैं। साथ ही साथ जिस टेम्परेचर रेंज के ऊपर ये सर्वाइव कर सकते हैं वो भी काफी अच्छी खासी है, 0 से 40 डिग्री। तो आप देख रहे हो कितनी वाइड रेंज है, 0 से 40 डिग्री सेल्सियस तक दे कैन सर्वाइव, ठीक है। लेकिन जो ऑप्टिमम टेम्परेचर होता है या जो बेस्ट टेम्परेचर होता है जिसके अंदर मैक्सिमम, अ, बेनिफिट आपको मिलेगा वो होता है 20 टू 30 डिग्री सेल्सियस। नेक्स्ट क्वेश्चन जी, फोर्थ क्वेश्चन, पीएच रेंज के ऊपर क्वेश्चन है कि अगर हम फेवरेबल कंडीशन की बात करें तो अर्थवॉर्म्स को अगर हम कंपोस्टिंग पर्पस के लिए यूज कर रहे हैं तो सबसे बढ़िया पीएच क्या है जिसके अंदर अर्थवॉर्म सबसे बेटर वे में सर्वाइव करेंगे और काम करेंगे। तो यहाँ पर आपके पास ऑप्शंस हैं। तो देखो जितने भी आप क्वेश्चंस देख रहे हो फैक्चुअल क्वेश्चंस है, तुक्केबाजी का स्कोप इसके अंदर नहीं बचता है, ठीक है। या तो अगर पढ़ा हुआ है तो आंसर हो सकते हैं, ये, ये तुक्के लगा करके आंसर नहीं हो सकते। तो यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों that will be option C, 6.5 to 7.5। तो आप कह सकते हो कि स्लाइटली एसिडिक से न्यूट्रल की रेंज के अंदर बेसिकली अर्थवॉर्म जो है वो, अ, पीएच रेंज प्रेफर करते हैं। तो पीएच रेंज 6.5 से 7.5 दोस्तों, मॉइस्चर 60 से 70% का चाहिए, जो एयरेशन है, ठीक है, एयर, एयर बहुत इंपॉर्टेंट है और 40 से 50% की एयरेशन होनी चाहिए और ओवरऑल 18 से 35 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर रेंज। फिफ्थ क्वेश्चन के ऊपर आ जाओ, which among the following is not good for vermicomposting. इनमें से वर्मी कंपोस्टिंग के लिए क्या चीज अच्छी नहीं है। सबसे पहले कहता है कि वर्मी कंपोस्ट को प्लास्टिक शीट से कवर कर दो, क्या ये अच्छा है या नहीं अच्छा है, ये आपको पता होना चाहिए। दूसरा, अर्थवॉर्म को डायरेक्ट सनलाइट से आपको प्रोटेक्ट करना है, ये सही कह रहा है या गलत कह रहा है। फ्रेश काउडंग को यूज किया जाए, ठीक है, जो प-, पुराना काउडंग है उसको ना यूज किया जाए अर्थवॉर्म फीडिंग के लिए, क्या ये सही है या गलत है आपको बताना है। ऑप्शन डी कहता है कि ए और सी दोनों गलत हैं, दोनों सही नहीं है। और ऑप्शन ई कहता है कि ए बी सी तीनों सही नहीं है, तीनों वर्मी कंपोस्टिंग के लिए अच्छे नहीं है। तो ये थोड़ा सा कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, कंसेप्ट क्लियर है तो आप इजीली आंसर कर दोगे। आंसर यहां पर आपका होगा ऑप्शन डी, ए और सी, ठीक है, डी आपका यहां पर सही जवाब होगा। देखो प्लास्टिक शीट से अगर आप उसको कवर कर दोगे तो जो गैसेस वगैरह जनरेट हो रही हैं बिकॉज ऑफ, uh, डिकम्पोजिशन, ठीक है, कंपोस्टिंग के टाइम पर या सॉइल प्रिपरेशन के टाइम पर, तो वो गैसेस एस्केप नहीं कर पाएंगी। तो ये वाला पॉइंट तो बिल्कुल गलत है, प्लास्टिक शीट से कवर नहीं करना। दूसरा बिल्कुल सही पॉइंट है, अर्थवॉर्म को डायरेक्ट सनलाइट से आपको प्रोटेक्ट करना। तीसरा, फ्रेश काउडंग नहीं प्रेफर होता, काउडंग जो 15 से 20 दिन पुराना हो उसको यूज करना चाहिए अर्थवॉर्म फीडिंग के लिए। तो ये वाला पॉइंट भी गलत हो जाता है। तो इसलिए हमारा जो सही आंसर है that will be option D, कि आपका ऑप्शन ए और C are not good for vermicomposting.
तो वर्मी कंपोस्ट के टाइम पर क्या प्रिकॉशंस लेने होते हैं वो थोड़ा देख लेते हैं। सबसे पहले तो वर्मी कंपोस्ट को बहुत ज्यादा कवर मत कर दें प्लास्टिक शीट्स के साथ, क्योंकि वो हीट को भी ट्रैप कर लेगा, गैसेस को भी ट्रैप कर लेगा। दूसरा, वर्मी कंपोस्ट को बहुत ज्यादा ओवरलोड मत कर दो, क्योंकि अगर उसके आप ऊपर आप बहुत ज्यादा सामान डाल दोगे, बहुत ज्यादा वेस्ट डाल दोगे, तो उससे क्या होगा, टेम्परेचर बढ़ जाएगा, नीचे का जो टेम्परेचर बढ़ जाएगा ना, अगर आप किसी भी चीज को ओवरलोड करते रहोगे तो अल्टीमेटली वो टेम्परेचर भी अर्थवॉर्म को नेगेटिवली इफेक्ट करेगा। प्लांट बेस्ड मटेरियल का इस्तेमाल करना है, जैसे ग्रास, लीव्स, वेजिटेबल की जो पील्स होती हैं उसको आप यूज करो raw material as vermi compost के लिए। अर्थवॉर्म को डायरेक्ट सनलाइट से प्रोटेक्ट करना है, पंछियों से प्रोटेक्ट करना है, चींटियों से, रैट्स से आपको प्रोटेक्ट करना पड़ेगा। मॉइस्चर एडिक्वेट होना चाहिए, ना तो ज्यादा होना चाहिए ना कम होना चाहिए। तो जो रेंज हमने बताई है उसी रेंज के अंदर आप मॉइस्चर रखेंगे, क्योंकि अल्टीमेटली अगर मॉइस्चर ज्यादा हो जाएगा तब भी अर्थवॉर्म्स कैन डाई, और अगर कम रहेगा तब भी earthworms can die. Organic matter को आप यूज कर सकते हो, लेकिन वो नॉन डिग्रेडेबल मटेरियल होना, नॉन डिग्रेडेबल मटेरियल नहीं होना चाहिए उसके अंदर। नॉन डिग्रेडेबल मटेरियल क्या हो गया, जो अर्थवॉर्म डिग्रेड नहीं कर सकते, जिसको अर्थवॉर्म डीकंपोज नहीं कर सकते, जैसे पत्थर हो गए, ग्लास के टुकड़े हो गए, प्लास्टिक हो गया, सेरेमिक ट्यूब या बल्ब हो गए, तो earthworms can not feed on them, तो इसको आप यूज अपने कंपोस्ट में बिल्कुल भी नहीं करेंगे। अर्थवॉर्म जो होते हैं जनरली शेड को प्रेफर करते हैं, ठीक है, डार्क एरियाज के अंदर रहते हैं, तो बहुत ज्यादा उन सनलाइट से इसीलिए हमें उसको प्रोटेक्ट करना होता है, ठीक है। तो इसीलिए ना हम उसको जो जूट की बोरियां होती हैं ना उससे कई बार कवर कर देते हैं, ताकि थोड़ा उनको डार्कनेस वाला एरिया मिल जाए। और इससे क्या होता है, अगर मॉइस्चर ज्यादा है तो मॉइस्चर को भी कम करने में हेल्प मिलती है। काउडंग को अगर आप यूज कर रहे हो तो एटलीस्ट 15 से 20 दिन पुराना होना चाहिए, क्योंकि बिल्कुल जो फ्रेश काउडंग होता है उससे एक्सेसिव हीट क्रिएट हो सकती है, ठीक है। तो ये प्रिकॉशंस आपको जो है वो ध्यान में रखने हैं, ठीक है। तो ये हमारे कितने क्वेश्चंस हमने किए इस लेक्चर के अंदर, 5 क्वेश्चंस हमने दोस्तों किए हैं। एंड इसके अंदर मैं आपको बताऊं, कम से कम आपने, हमने एक चैप्टर पूरा जो उस मैगजीन के अंदर था उसको कवर कर दिया, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, ठीक है। तो इसी तरीके से हम हर चैप्टर के लिए एक एक लेक्चर बनाते जाएंगे उस पर्टिकुलर मैगजीन से, और ऐसे मैं आपकी पिछले एक साल की सारी मैगजीन्स कवर कर दूंगा आने वाले कुछ दिनों के अंदर, ठीक है। चलिए, तो आशा करता हूं कि लेक्चर देख करके सब लोगों को मजा आया होगा, और अगर लेक्चर देख करके दोस्तों मजा आया है तो अगर आपको ठीक लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, शेयर कर सको तो वो भी सोने पे सुहागा है। कनेक्ट कर सकते हो मेरे साथ टेलीग्राम के थ्रू, चैट ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप Whatsapp कर सकते हो, मेल कर सकते हो। चलिए मिलेंगे अब नेक्स्ट लेक्चर में एक और क्विक लेक्चर के साथ। तो till then take care and bye.